हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Laws Of Refraction की बात करेंगे, जो कि एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है CLASS 10 cbse Science के लिए। सो Laws Of Refraction में पहला लॉ जो है वो ये बताता है कि जो इंसिडेंट रे है, रिफ्रैक्टेड रे है और नॉर्मल जो है, ये तीनों जो लाइंस हैं एक ही प्लेन पे लाई करती है। ठीक है, तो डेफिनेशन पढ़ते हैं। According to first law of refraction, the incident ray, refracted ray and normal to the surface all lies in the same plane. ठीक है, यहाँ पे सेम प्लेन का मतलब क्या है? सेम प्लेन का मतलब ये जो पेज पे हमने बनाया, पेपर पे बनाया है डायग्राम, ये हमारा प्लेन है। इसका मतलब हम समझ, ऐसे समझते हैं, जैसे मान लेते हैं कि ये एक इंसिडेंट रे है, ये पेंसिल, ये पेन जो है रिफ्रैक्टेड रे है, और एक और मान लो एक नॉर्मल रे है। तीनों की तीनों जो लाइंस हैं वो इसी पेज पे बनी हुई है, कोई भी लाइन जो है ऐसी इंक्लाइंड या उठी नहीं है, समझ रहे हैं, कोई टेढ़ा नहीं है, कुछ इस तरह उठा हुआ नहीं है, सब के सब इसी पेज पे लाइन लाई कर रहे हैं, इसी को हम प्लेन कहेंगे। ठीक है, सो तीनों की तीनों rays, incident ray, refracted ray और नॉर्मल, तीनों के तीनों इसी प्लेन पे लाई कर रहे हैं। ये है पहला law of refraction. Okay, now अब हम सेकंड लॉ ऑफ Refraction की बात करते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लॉ है, तो इसको अच्छे से समझते हैं पहले। तो पहले लिखा क्या है ये देख लेते हैं। तो लिखा ये है, according to second law of refraction, the ratio of the sine of the incident angle to the sine of the refracted angle is constant for a pair of two media. इसका मतलब ये होता है कि जब दो मीडिया होते हैं, दो मीडियम होते हैं, तो इंसिडेंट एंगल और रिफ्रैक्टेड एंगल का जो रेशियो होता है हमेशा कांस्टेंट रहता है। इसको इस फॉर्मूले से समझ सकते हैं कि यहाँ पे दिखा, लिखा हुआ है कि ratio of sine of angle of incidence to sine of angle of refracted ray या angle of refraction always been constant. ठीक है, तो ये हमेशा कांस्टेंट होगा। इसका मतलब क्या होता है इसको हम समझते हैं इस तरह से। Let us suppose, इसमें देखते हैं, हम एक डायग्राम बनाते हैं। ये मान, मान लो एक सरफेस है, ठीक है, ये एक इंसिडेंट रे है, ठीक है, और यहाँ पे हमने एक नॉर्मल ड्रॉ कर लिया और ये एक रिफ्रैक्टेड रे है। ठीक है, let us suppose ये जो एंगल हमें पता है पहले से 20 डिग्री है और ये एंगल हमारा let us suppose 10 degree है। तो अभी हमने जो पढ़ा sine of angle of incidence, sine of angle of refraction, ठीक है, तो इसका मतलब होता है यहाँ पे होगा ये sine of angle of incidence upon sine of angle of refraction बराबर कितना, 20 अपॉन 10।
ठीक है, तो ट्वेंटी अपॉन टेन इसको सॉल्व करने पे हमें कितना मिल गया, टू मिल गया आंसर। ठीक है, अब हमने क्या किया सेकंड स्टेप में, इस इंसिडेंट एंगल को थोड़ा बढ़ा दिया, मतलब अब हमारा जो रिफ्रैक्टेड इंसिडेंट रे है ऐसा होगा, नॉर्मल रे ये है और रिफ्रैक्टेड ये रे ये है। अब मान लो ये हमारा हो गया फोर्टी डिग्री, ये हो गया हमारा ट्वेंटी डिग्री। इस बार हम साइन आई अब साइन are करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, फोर्टी अपॉन ट्वेंटी, ये एग्जाम्पल के तौर पे ले रहे हैं अपन, ठीक है, आंसर फिर से टू मिलेगा। अब हमने क्या किया, इस एंगल को और बढ़ा दिया, ठीक है, इस बार हमने और ऑब्लिक कर दिया, ये हमारा नॉर्मल, ये हमारा रिफ्रैक्ट। इस बार ये सिक्सटी हो गया, इस बार ये थर्टी हो गया, तो इस बार हमने किया कितना, सिक्सटी अपॉन थर्टी किया, फिर से हमें टू मिल गया। हम देख सकते हैं हर बार sine i upon sine r incident angle को बढ़ाने से रिफ्रैक्टेड एंगल भी चेंज होगा, पर इनका जब रेशियो करेंगे तो हमेशा हमें एक कांस्टेंट आंसर मिलेगा, एक सिंगल आंसर मिलेगा। तो यही हमारा सेकंड लॉ ऑफ Refraction कहता है। ठीक है, इसमें एक लिमिटेशन होती है कि हमें जो हमने दो मीडियम लिए हुए हैं वो हमेशा वो चेंज नहीं करना है, हमें हमेशा सेम रहेगा। तो medium is also been constant, it is not going to be change. ठीक है, तो यही बता रहा है इसमें कि जो हम इंसिडेंट एंगल और रिफ्रैक्टेड एंगल का जो हम रेशियो लेंगे, हम भले ही कितना ही चेंज करते रहें, वेरी करते रहें इंसिडेंट एंगल और हमेशा उनका रेशियो कांस्टेंट आएगा। तो यही हमें बता रहा है। ओके, नाउ इस कांस्टेंट का भी एक मतलब होता है। ठीक है, अब हमें तो इस कांस्टेंट का मतलब ये है, हम पढ़ लेते हैं। Here constant is known as refractive index of second medium with respect to first medium. ठीक है, तो रिफ्रैक्ट, तो यहाँ पे कांस्टेंट का मतलब ये होता है कि जो डायग्राम है इसमें दो मीडियम होंगे, इसमें जो सेकंड मीडियम होगा इसका जितना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वही इसके रेशियो के बराबर भी होगा। ठीक है, तो ये हम जब थोड़ा सा जब कैलकुलेशन आगे करेंगे तो सॉल्व समझ में आएगा। तो अभी हमें ये समझना है कि साइन ऑफ कांस्टेंट के जगह हमें ये लिखना है। यहाँ पे जो एन बना हुआ है ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का साइन है। ठीक है, तो इसमें ये इस तरह से बना है कि ratio of sine of angle of incidence to sine of angle of refraction is equals to क्या होगा, refractive index of second medium with respect to first medium. मतलब refractive index of second medium with respect to refractive index of first medium. ठीक है, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखें जैसे लिखा था refractive index of second medium upon refractive index of first medium. ठीक है, इसको हम एक और तरीके से भी लिख सकते हैं कि refractive index of second medium with respect to refractive index of first medium. तो इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को हमने फिर से इन इस चीज़ को हमने और करके इस तरह से लिख लिया। इसका मतलब क्या है कि जो स-, ये लॉ है सेकंड लॉ, ये बराबर होगा refractive index of second medium with respect to first medium, ठीक है। और इस लॉ को, ये जो लॉ है, this law is also known as Snell's law, ठीक है। तो हमें ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि जो, आ, sine of angle of incidence and sine of angle of refraction है, उनका ratio refractive index of second medium with respect to refractive index of first medium के बराबर होगा। और इस लॉ को हम कहेंगे स्नेल्स लॉ। इस सेकंड लॉ में हमें ध्यान ये then-, देना है कि पहली बात यह है कि एंगल्स ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ Refraction कांस्टेंट होता है, और वो कांस्टेंट असल में refractive index of second medium होता है with respect to first medium. बस ये दो बातें इस लॉ में याद रखनी है, ठीक है। होप ये क्लियर होगा सभी को। ओके, अब हम Laws Of Refraction का थर्ड लॉ भी देखते हैं, जो कि हमारे बुक में नहीं है बट हमें हो सकता है कभी क्वेश्चंस में आ जाए, तो इसलिए हम एक बार इसको भी देख लेते हैं कि Laws Of Refraction का थर्ड लॉ क्या होता है, ठीक है। इसे थर्ड लॉ नहीं कह सकते कि नंबर, नंबरिंग नहीं कर सकते, इसको फर्स्ट में भी लिख सकते हैं, पहली बार में भी लिख सकते हैं, ठीक है। पर अब ये एक स्पेशल आपके लिए एडिशनल इन्फॉर्मेशन रहेगा कि ये होता क्या है। तो इसमें हम इस पढ़ना पढ़ लेते हैं एक बार। When light travels from one medium to other medium, जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम की तरफ ट्रेवल करता है, ठीक है, तो हमें ध्यान रखना है कि लाइट की frequency of light does not change. Light की जो फ्रीक्वेंसी होती है, कितनी फ्रीक्वेंटली वो मूव कर रहा होता है, ठीक है, वो चेंज नहीं होता। However velocity of light and wavelength of light colours change, मतलब इसमें लाइट की वेलोसिटी और वेवलेंथ चेंज हो सकती है पर फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं होगी, ठीक है। इसको एक बार फिर समझते हैं कि जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम की तरफ ट्रैवल करती है तो उसकी फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं होगी लाइट की, बट लाइट की वेलोसिटी मतलब लाइट की स्पीड और लाइट की वेवलेंथ, ठीक है, चेंज हो सकती है। यहाँ लाइट की वेवलेंथ का मतलब उसके कलर से है, ठीक है, तो वो चेंज हो सकती है बट फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं। ये भी एक लॉ है, मतलब ये हमेशा Refraction के साथ हमेशा एप्लीकेबल रहता है। ये थर्ड लॉ भी हमें जानना चाहिए। तो ये थे हमारे first, second and third law. I hope सभी को ये वीडियो से समझ में आया होगा। Thank you.